कि जब हम गोमाता की वीडियो लेके आते हैं तो सबसे पहले जो हमारे जो किसान बयाय उनके दोबार एक ही बात की डिमांड की जाती है कि गाय साह्योवाल ब्रीड के अंदर होनी चाहिए, कद हाइड के अंदर अच्छी होनी चाहिए, कौल्टी में बैतरीन होनी चाहिए तो दोस्तों आज हम आपकी पसंद के अनुरूप वेसी ही गोमाता की वीडियो लेके आच चुके हैं तो दोस्तों जो भी किसान भी आपके अपने इस चैनल पर पहली बार आएं और जो वीडियो देख रहे हैं तो वो इस चैनल को सब्सक्राइब ज चुकिया और आज गाय की डिवरी को लगबग 6-7 दिन का टाइम निकल चुका है अभी गाय की नीचे 10 और 11 लिटर के बीच में इसको अपने कच्चा दूद बोलते हैं वो भी त्यार है दूद देने के शमता के बारे में बात करें तो लगबग 14-15 लिटर तक या दूद द दूरी बढ़ती ही जाती है जैसे कि अपने पंजाब का एरिया लेते हैं तो उस एरिया से लेकर के अगर आप बिकानेर के बेल्ट के अंदर जाओगे तो उस सायवाल गाय के जो कलर है उसके अंदर हलकी सी चेंजिंग होती ही जाएगी कहीं तो अपने को बहुत ही गहरे लाल कलर के अंदर सायवाल गाय देखने को मिलते है और कहीं अपने को हलके रेड कलर की गाय देखने को मिलेगी जिससे कि अपने नूर मिलके अगर अपने गाय लेते हैं तो शायद हर किसान बाई जो वीडियो देख रहे हैं उन्होंने अ कर्मि रहती है तो उसके कारण पर थोड़ा परवाव पड़ता ही पड़ता है गाय के डीटेल के बारे में हम बात करें तो गाये ने भी दूसरी बार बच्चे दिया है सैकिंड टाइम इसकी डिलीवरी हुई है His इसके साथ में मेल काफ है यानि की बच्छडा है गाय की दूद देने के शामता है जो लगबग 14-15 लिटर के करीब के रहने वाली है अभी गाय कि इन जे 11 लिटर लगबग आप मान सकते हैं 11-12 लिटर के सम्थिंग जो कच्छा दूद है वो भी तियार है इसकी लोकेशन के ब किमत रखी गई है और बहुती रेजनेवल प्राइस के अंदर 55,000 के अंदर आज गो माता आपके लिए सेल के लिए उपलब्द करवाई जा रही है एक अच्छी कधायट की गो माता है जो किसान भाई खरीदना चाहते हैं इसके बारे में हो अधिक जान कर लेना चाहते हैं जो स्क्रीन पर नमबर मेंशन हो रहे हैं इसे नमबरों पर कॉल करके वर्टसप मैसेज करके आप इसके बारे में हो रधिक जान कर ले सकते हैं तो मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जाहिंद जागो मता